जय श्री राम। मैं पूर्णिमा कोठारी, राम शरद जी की छोटी बहन, जिन्हें आप कोठारी बंधुओं के नाम से जानते हैं। मैं आप सबको राम शरद जी के बचपन से और राम कार सेवा तक का जो सफ़र है उसे संक्षिप्त में बताना चाहूँगी। बचपन से ही वो दोनों संघ के स्वयंसेवक थे और अपने शाखा के दायित्व को उन्होंने बहुत अच्छे से निभाया। जब वो कार सेवा के लिए जाने वाले थे, उससे दो वर्ष पहले से ही शिला पूजन और राम ज्योति पूजन का जो दायित्व उन्हें दिया गया था वो भी उन्होंने बहुत अच्छे से निभाया। और अपने दायित्व का पालन करते हुए जब कार सेवा का आह्वान हुआ तो उन दोनों ने स्वयं को आगे लेके और संगठन को कहा कि हम जाएंगे। संगठन ने कहा कि एक घर से एक ही जा सकता है, यही नियम है। वैसे में बड़े भैया को बोला गया कि आप तो बहुत मैच्योर्ड है, बड़े हो, आप रुक जाओ। तो उन्होंने कहा कि राम के काज में राम तो जाएगा, ऐसा कह के उन्होंने अपना पक्ष रख दिया। उसके बाद शरद से कहा गया तुम छोटे हो, तुम रुक जाओ। उन्होंने भी कह दिया कि जहाँ राम जाएगा वहाँ लखन तो जाएगा ही। वो अपने आप को उस समय लक्ष्मण के रूप में वहाँ प्रस्तुत कर दिया उन्होंने। ऐसा कह के जब सबको निरुत्तर कर दिया तो उन्हें ये भी एक प्रस्ताव दिया गया कि आप दोनों एक वाहिनी में मत जाओ, आप अलग अलग वाहिनी में जाओ। पर उन्होंने उसमें भी सबको मना कर दिया और कहा कि नहीं, हम दोनों भाई एक साथ ही रहेंगे। इसके पश्चात जब घर पर पिताजी से बात हुई, पिताजी ने कहा कि बेटा हम तो मारवाड़ी फैमिली से हैं, क्या ज़रूरी है कि हम वहाँ पर स्वयं जाके ही अपनी कार सेवा करें, हम यहाँ धन के द्वारा भी अपनी कार सेवा कर सकते हैं, धन के द्वारा भी हम मदद कर सकते हैं। वैसे में बड़े भैया ने कहा कि पिताजी ये हमारी बहुत बड़ी गलती है, हमें सिर्फ तन से या मन से या धन से नहीं, हमें तन मन धन तीनों से अपना पूरा हंड्रेड परसेंट जिसको बोले वो देना है हमें, और ये देश के लिए हम अपना कार्य करके रहेंगे। वैसा कह के उन्होंने माँ पिताजी को भी कन्विंस कर लिया। वैसे में जब बाईस अक्टूबर को उनकी यात्रा शुरू हुई, माँ के मंगल तिलक के साथ, आशीर्वाद के साथ कि आप दोनों विजयी हो के वापस आओ, आप अपना कार्य पूर्ण करके ही वापस आओ।
ऐसा आशीर्वाद माँ पिताजी दोनों ने उन्हें दिया और बाईस अक्टूबर को उनकी यात्रा शुरू हुई। बाईस अक्टूबर को जब वो यहाँ से निकले तो यहीं कलकत्ता से ही उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ा। ट्रेनें बंद कर दी गई थी और ट्रेन सामान्य रूप से नहीं चल रही थी। अपनी टाइम से उन ट्रेनों को कैंसिल कर दिया जा रहा था। अयोध्या के लिए कोई भी ट्रेन नहीं चल रही थी। ऐसे में उन्होंने तय किया कि हम बनारस तक ट्रेन से जाएंगे और वहाँ से फिर आगे का सफ़र वहीं तय करेंगे। जब वो बनारस के लिए पहुंचने वाले थे, उन्हें पता चला कि बनारस में गिरफ्तारियां हो रही है। उन्होंने एक स्टेशन पहले ही ट्रेन छोड़ दी। ट्रेन से उतर के उन्होंने रास्ते से गाड़ी वगैरह करके और बनारस का सफ़र तय किया। जब वो बनारस पहुंचे तो उन्हें पता चला कि आगे के सभी मार्ग बंद हैं, अयोध्या के लिए कोई भी रास्ता खुला नहीं है। किसी दो व्यक्ति को भी अगर एक साथ देख लिया जाता था तो उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया जाता था। ऐसे में जब आगे बढ़ना बहुत मुश्किल लग रहा था, उनकी वाहिनी ने ये तय किया कि हम रात को खेतों के रास्ते से आगे बढ़ेंगे। मन में जो संकल्प लेके आए उसे किसी भी तरीके से पूरा करना था। इस निश्चय के साथ वो सब खेतों के रास्ते से रात को आगे बढ़े। बहुत ठंड थी उस साल, पर उन्होंने उस ठंड से भी नहीं रुके। वो अपने दृढ़ निश्चय को पूरा करने के लिए, संकल्प को पूरा करने के लिए वो लगातार रात को चलते हुए और उन्होंने वो सफ़र पूरा किया। एन तीस अक्टूबर के दिन वो अयोध्या पहुँचे। जब वो अयोध्या पहुँचे तो वहाँ पर कारसेवा का आह्वान हो चुका था और उनको भी ये आदेश दिया गया कि आप लोग कारसेवा के लिए आगे बढ़ जाओ जन्मभूमि की तरफ। वो दोनों अपनी वाहिनी के साथ जन्मभूमि की तरफ आगे बढ़े। वैसे में आगे से कुछ हल्ला गुल्ला हुआ और उन्होंने देखा कि अशोक जी सिंघल, जिनके सर पे लाठी लगी थी, उनके सर से रक्त बह रहा था और उन्हें पुलिस गिरफ्तार करके ले जा रही थी। वैसे में सभी कारसेवकों को बहुत रोष हुआ और उनका उत्साह भी उसी समय दुगना हो गया। वैसे में उन्होंने सबसे आगे जाकर जब बैरिकेड टूटा तो सबसे पहले गुंबद पर, बाबरी ढांचे के गुंबद पर भगवा फहराया और वहां ध्वज प्रणाम करके वो अपने डेरे पर आ गए। उन सबको ये खुशी थी, उस दिन कारसेवा हुई थी और सबके मन में ये खुशी थी कि चलो हम जो संकल्प लेके आए थे वो हमने पूरा कर दिया।
वैसे में दूसरे दिन जब सरकारी मीडिया और सरकारी तंत्र जितने थे वो झूठ फैला रहे थे, उन्होंने बताया कि वहाँ पर मुलायम सिंह ने जो कहा था परिंदा भी पर नहीं मार सकेगा, वो सही हुआ और कोई भी कार सेवक कुछ भी नहीं कर पाया, कोई कार सेवा नहीं हुई। जब ये सब सुना कार सेवकों ने तो उनमें एक स्वाभाविक रोष हुआ कि हमने जो कार्य किया है वो क्यों नहीं बताया जा रहा है, क्यों ये झूठ पूरे देश के सामने परोसा जा रहा है। संगठन ने फिर से निर्णय लिया कि दो नवंबर को हम सांकेतिक कार सेवा करेंगे। न हमारे हाथ में झंडी होगी, न डंडी होगी, न हम कहीं कोई विरोध करेंगे। हम राम धुन करते हुए आगे बढ़ेंगे और जहां हमें रोका जाएगा हम वहीं बैठ जाएंगे, जमीन पर बैठकर राम धुन करेंगे। और यही उन्होंने किया भी। जब वो राम धुन कर रहे थे जमीन पर बैठकर, उन पर अश्रु गैस के गोले छोड़े गए, उन पर लाठी चार्ज की गई। ऐसे में जब सभी स्वयंसेवक कार सेवक खड़े हो गए तो उनको बिना किसी सूचना के गोलियां चलाने लगे वो। और जब इतने शोर में वो गोलियों की आवाज़ तो नहीं सुन पा रहे थे, किंतु जब उनको अपने आसपास के लोग गिरते हुए, रक्त रंजित हुए होते हुए दिखे तो उन्होंने समझा कि यहाँ गोलियां चल रही है। ऐसे में सभी ने जो आसपास के जो भी मंदिर थे, मठ थे या घर थे, वहां पर आश्रय लिया। मेरे दोनों भाई राम और शरद ने भी पास के ही एक घर में आश्रय लिया था। अचानक से उस घर के दरवाजे पर पानी पानी की आवाज आई, जैसे कोई कार सेवक हो करा रहा है, उसे हमारी जरूरत है, ऐसा भाई को लगा, छोटे वाले भाई को। उन्होंने दरवाजा खोला। दरवाजा खोलते ही उन्हें खींचकर वहां पर गोली मारी गई। उनके सीने पर दो गोलियां मारी गई थी। जब वो नीचे गिरे तो उनको घसीटा जाने लगा। ऐसे में बड़े भाई भी सामने आए और उन्होंने कहा कि मेरे भाई को कहाँ लेके जा रहे हो। उसी समय उन्हें भी नीचे गिरा दिया गया और उन पर भी गोली चलाई, उनके सर पर गोली मारी गई और दोनों भाइयों का बलिदान वहां हो गया।